हाय, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल एडू के वार्ता में। दोस्तों, आज मैं बहुत दिनों के बाद आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ। आज से हर रोज़ एक नए नए वीडियो मिलेगा जो आपके हर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, जैसे रेलवे, एनटीपीसी, बिहार दरोगा, बिहार पुलिस, एसएससी जीडी सभी के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो आइए शुरू करते हैं पहला प्रश्न। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरा नया हर वीडियो आप आसानी से देख सकें। पहला प्रश्न है, एसबीआई की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर हुआ था? चार ऑप्शन दिया गया है। सबसे पहले बात करते हैं कि जो एसबीआई का स्थापना हुआ था वो कब हुआ था। तो आपको पता है कि 1921 में इंपीरियल बैंक की स्थापना होता है और इंपीरियल बैंक को ही 1 जुलाई 1955 को एसबीआई में बदल दिया जाता है। तो जो इंपीरियल बैंक को एसबीआई में बदलता है उसके लिए एक समिति की स्थापना की जाती है और उस समिति का नाम होता है गोरेवाला समिति। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, गोरेवाला समिति के सिफारिश पर एसबीआई की स्थापना होता है। तो स्थापना कब होता है? तो 1 जुलाई 1955 को, ठीक है। अगर वर्तमान में बात की जाए एसबीआई का, तो अभी हाल ही में 66 वर्षगांठ मनाया गया था, यानी कि छठवां वर्षगांठ मनाया गया था। और अगर एसबीआई का हेड क्वार्टर की बात की जाए तो मुंबई में है, और मुंबई में किस जगह पर है? तो नरीमन पॉइंट पर है। किस जगह पर? नरीमन पॉइंट पर है हेड क्वार्टर एसबीआई का। ये बात याद रखिएगा क्योंकि इतना डीप में जाकर सवाल करता है। और वर्तमान में एसबीआई का अगर चेयरमैन की बात की जाए तो दिनेश खरा जो है वर्तमान में एसबीआई का चेयरमैन है। और बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए जो है यंग हिल्टन आयोग। <clears throat> तो आरबीआई की जो स्थापना हुआ था वो यंग हिल्टन आयोग के सिफारिश पर हुआ था। 1934 के एक्ट के तहत आरबीआई का स्थापना 1 अप्रैल 1935 में किया गया था। अगर राष्ट्रीयकरण की बात की जाए तो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था। और, और एक सवाल पूछता है आपसे कि आरबीआई का प्रथम गवर्नर कौन था, तो याद रखिएगा आरबीआई का प्रथम गवर्नर जो था वह ओबी स्मिथ था, ठीक है। अगर भारतीय गवर्नर की बात की जाए तो प्रथम भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख होगा, जो स्वतंत्र भारत के प्रथम आरबीआई गवर्नर थे, ठीक है। अगर एक और प्रश्न पूछता है आरबीआई से कि आरबीआई का लेखा वर्ष क्या होता है, तो याद रखिएगा 1 जुलाई से लेकर 30 जून तक, 1 जुलाई से 30 जून तक लेखा वर्ष होता है आरबीआई का। अगला सी नंबर जो है ऑप्शन शिवरमन समिति। तो शिवरमन समिति का संबंध नाबार्ड की स्थापना स्थापना से है और नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को होता है छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान, ठीक है। और नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ पर है? तो मुंबई में है। अगला डी नंबर जो ऑप्शन है ज्ञान प्रकाश समिति। तो ज्ञान प्रकाश समिति का संबंध चीनी घोटाला से है। ज्ञान प्रकाश समिति का संबंध किससे है? तो चीनी घोटाला से है। इस तरह से आपका पहला का जो उत्तर हो जाएगा वह गोरे वाला समिति, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आइए अगला दो नंबर प्रश्न देखते हैं। दो नंबर प्रश्न है, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री वर्तमान में कौन है? चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है बेबी रानी मौर्य, दूसरा है पुष्कर सिंह धामी, तीसरा जगमोहन रेड्डी और चौथा है हिमंत बिस्वा सरमा। तो इसमें सबसे सही उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड के मुख्यमंत्री वर्तमान में पुष्कर सिंह धामी है, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। और जो ऑप्शन नंबर ए है बेबी रानी मौर्य, वह उत्तराखंड के वर्तमान में राज्यपाल है, ठीक है। और जो जगमोहन रेड्डी है वो वर्तमान में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, जिनको सीएम ऑफ द ईयर से सम्मानित किया गया है। और जो डी ऑप्शन है हिमंत बिस्वा शर्मा, वो वर्तमान में असम के चीफ मिनिस्टर है। आइए अगला तीन नंबर प्रश्न देखते हैं। तीन नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस खिलाड़ी का संबंध तैराकी से है? चार ऑप्शन दिया गया है, Netra Kumanan, B Fawad Mirza, C Sajan Prakash, D Bhavani Singh. तो इन चारों में तैराकी से संबंध रखने वाले जो है वह है साजन प्रकाश। क्या होगा उत्तर? साजन प्रकाश जो है वह तैराकी से संबंध रखने वाला है। नेत्रा कुमनन जो है वो नाविक से संबंध रखते हैं, जबकि फवाद मिर्जा जो है वो घुड़सवारी से संबंध रखते हैं और भवानी सिंह तलवारबाजी से संबंध रखते हैं। इसलिए आपका सही उत्तर हो जाएगा option number C Sajan Prakash, जिनका संबंध तैराकी से है। आइए अगला चार नंबर प्रश्न देखते हैं। चार नंबर प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन दिया गया है, ए है तेईस जून, बी है एक जून, सी है इक्कीस जून और डी है पाँच जून। तो सबसे पहले बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक के बारे में। तो जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है उसकी स्थापना किया गया था तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को। कब किया गया था? तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना किया गया था। इसलिए हर वर्ष अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस तेईस जून को मनाते हैं। वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अगर अध्यक्ष की बात की जाए तो थॉमस बाकर वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष हैं, जिनको हाल ही में सियोल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब बात करते हैं ऑप्शन नंबर बी एक जून को। तो एक जून को विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है, जबकि 21 जून को विश्व योग दिवस मनाते हैं और 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं। इसलिए आपका सही उत्तर हो जाएगा तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाते हैं, ऑप्शन नंबर ए। आइए अगला पाँच नंबर प्रश्न देखते हैं। पाँच नंबर प्रश्न है, हरमल मिर्च किस राज्य का जीआई टैग है? तो जो हरमल मिर्च है आपको चार ऑप्शन दिया गया है, असम, गोवा, केरला और बिहार। तो सबसे पहले जो बात करते हैं हरमल मिर्च के बारे में, सॉरी जीआई टैग के बारे में, तो जो जीआई टैग है वो दस वर्षों के लिए मिलता है और उन्नीस सौ निन्यानवे के अधिनियम के तहत इसको लाया गया था। और सबसे पहले जीआई टैग दार्जिलिंग चाय को दिया गया है।
अब बात करते हैं हरमल मिर्च के बारे में। तो जो हरमल मिर्च है वो गोवा का जीआई टैग है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। गोवा के कौन कौन सा वस्तु है जिसको हर जीआई टैग दिया गया है? तो देखिए, हरमल मिर्च को, खाजे को, मोयरा केला को, खोला मिर्च को और फेनी को, ये सभी गोवा का चीज़ है जिसको जीआई टैग के रूप में मान्यता दिया गया है। अब बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए, असम में क्या क्या है जिसको जीआई टैग के रूप में दिया गया है मान्यता। तो तेजपुर लीची और मूंगा सिल्क, ये दोनों को जीआई टैग जो है असम का है। केरला की बात की जाए तो नवारा चावल, अल्पी इलायची, नीलांबुर टी और कसाबू साड़ी, ये सभी केरला का जीआई टैग है। जबकि बिहार की बात की जाए तो शाही लीची बिहार का जीआई टैग है। आइए अगला छः नंबर प्रश्न देखते हैं। छः नंबर प्रश्न है, घरेलू मक्खी में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है? चार ऑप्शन दिया गया है, ए छः, बी चौदह, सी बीस और डी बारह। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बारह। घरेलू मक्खी में गुणसूत्र की संख्या जो होता है वह बारह होती है। ऑप्शन नंबर जो ए है छः, याद रखिएगा मच्छर में गुणसूत्र की संख्या छः होती है। और ऑप्शन नंबर बी जो है चौदह, वो मटर में गुणसूत्र की संख्या कितना होता है? चौदह होता है। जबकि मक्का में गुणसूत्र की संख्या कितना होता है? वो बीस होता है। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, घरेलू मक्खी में गुणसूत्र की संख्या कितना होता है? तो बारह होता है। आइए अगला सात नंबर प्रश्न देखते हैं। सात नंबर प्रश्न है, स्वतंत्रता का अधिकार का जिक्र किस अनुच्छेद में है? चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए है अनुच्छेद चौदह से अठारह तक, बी है अनुच्छेद उन्नीस से बाईस, सी है अनुच्छेद तेईस से चौबीस और डी है अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस। आपका सही उत्तर हो जाएगा स्वतंत्रता का अधिकार जो दिया गया है वह दिया गया है अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद चौदह से अठारह में किसका जिक्र है? तो अनुच्छेद चौदह से अठारह में समता या समानता का अधिकार के बारे में बताया गया है, जबकि अनुच्छेद तेईस से चौबीस में आपको शोषण के विरुद्ध अधिकार के बारे में बताया गया है। ऑप्शन नंबर जो डी है पच्चीस से अट्ठाईस, उसमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार का उल्लेख है, जबकि अनुच्छेद उनतीस से तीस में संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार के बारे में बताया गया है। सॉरी, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार के बारे में किसे बताया गया है? उनतीस से तीस में। और अगर बात करते हैं अनुच्छेद बत्तीस को, तो उसमें संवैधानिक उपचारों का अधिकार के बारे में बताया गया है, जिसको संवि क्या बोलते हैं, भीमराव अंबेडकर द्वारा संविधान का आत्मा कहा गया है। किसको? अनुच्छेद बत्तीस को, संवैधानिक उपचारों का अधिकार को। तो आइए अगला आठ नंबर प्रश्न देखते हैं। आठ नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन दिया गया है, ए है Lucknow, B Shimla, C Jorhat, D Kottayam.
सही उत्तर हो जाएगा आपका जोरहट, ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो जोरहट में है। ऑप्शन नंबर ए बात करते हैं, लखनऊ में क्या है? तो याद रखिएगा भारतीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो लखनऊ में है, जबकि शिमला में केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र है। अब बात करते हैं कोट्टायम के बारे में, ऑप्शन नंबर डी। तो कोट्टायम में याद रखिएगा राष्ट्रीय रबड़ अनुसंधान केंद्र है, कहाँ पर? कोट्टायम में। आइए अगला नौ नंबर प्रश्न देखते हैं। नौ नंबर प्रश्न है, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना वर्ष क्या है? प्रश्न है, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना वर्ष क्या है? आपका चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए जो है सोलह सौ ईस्वी, बी सोलह सौ दो ईस्वी, सी सोलह सौ चौंसठ ईस्वी, डी सत्रह सौ इकतीस ईस्वी। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सोलह सौ चौंसठ ईस्वी। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना हुई थी वह सोलह सौ चौंसठ में हुई थी। सबसे पहले अगर यूरोपियन की आगमन की बात की जाए तो सबसे पहले यूरोपियन में पुर्तगाली भारत आया था चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, और उसके कंपनी कंपनी का जो नाम था वो था पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसका आगमन चौदह सौ अंठानवे में हुआ था। जो ऑप्शन नंबर ए है सोलह सौ, तो सोलह सौ ईस्वी में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना होता है, जबकि 1602 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी के स्थापना होता है। 1731 की बात की जाए तो 1731 में स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होता है, जबकि 1616 ईस्वी में डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होता है। तो आइए ऑप्शन, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सोलह सौ चौंसठ में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होता है। आइए अगला दस नंबर प्रश्न देखते हैं। दस नंबर प्रश्न है, जैन धर्म के द्वितीय तीर्थंकर कौन थे? चार ऑप्शन दिया गया है, अजीतनाथ, संभवनाथ, शांतिनाथ और डी पार्श्वनाथ। आपको पता है कि जैन धर्म के जो संस्थापक थे वो थे ऋषभदेव। जैन धर्म के स्थापना कौन किए थे? तो ऋषभदेव किए थे, और इसके साथ ही ऋषभदेव जो थे जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे, जिनका प्रतीक चिन्ह की अगर बात की जाए तो उनका प्रतीक चिन्ह था कौन? सांड। कौन था? सांड जैन धर्म के संस्थापक या प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह था। और यहाँ पर प्रश्न पूछ रहा है कि जैन धर्म के द्वितीय तीर्थंकर कौन थे? तो ऑप्शन नंबर आपका जो ए है अजीतनाथ, वो जैन धर्म के द्वितीय तीर्थंकर थे, जिसका प्रतीक चिन्ह क्या था? हाथी था। जबकि आपका संभवनाथ ऑप्शन नंबर बी जो है वो तीसरे तीर्थंकर है और इनका प्रतीक चिन्ह घोड़ा है। और जो आपका ऑप्शन नंबर सी है शांतिनाथ, ये सोलहवां तीर्थंकर है जैन धर्म का और इनका हिरन प्रतीक है। और जब ऑप्शन नंबर डी जो है पार्श्वनाथ, वो जैन धर्म का तेईसवां तीर्थंकर है, जिनका सर्प प्रतीक चिन्ह है। क्या है? सर्प पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह है। जबकि महावीर जो है जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर यानी कि चौबीसवें तीर्थंकर है, जिनका प्रतीक चिन्ह क्या है? सिंह है। तो दोस्तों इस तरह से आपका दस प्रश्नों का सेट जो है समाप्त हुआ। इसमें कम से कम आपको 40 से 50 प्रश्न देखने को मिले होंगे और समझने को मिले होंगे। इस तरह से हर रोज़ आपको एक दस दस प्रश्न का सेट आएगा जो आपके हर exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो थैंक यू.